Hello and welcome to my Success Coaching Classes YouTube channel. आज के YouTube चैनल में हम लेके आए हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020। तो नई शिक्षा नीति में क्या-क्या बदलाव हुए हैं इस वीडियो में देखेंगे, और ये कब से लागू होगा, क्या-क्या इसमें पॉजिटिव है, निगेटिव है, और इसमें क्या क्या चीज़ें बदलाव के रूप में लाई गई हैं, वो सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी इस YouTube वीडियो में। तो पहला बदलाव किया गया 1968 में और दूसरा जो बदलाव किया गया 1986 से 1992 में, यानी कि जो जो 34 साल में जो इसका बदलाव किया गया उसमें खाली मॉडिफिकेशन था, शिक्षा की उपलब्धता और गुणवत्ता पर ध्यान दिया गया, लेकिन यह रोजगार परक नहीं था और कई चीज़ों में कम था। तो लेकिन तो उसी को लेकर के 2020 यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में इसको लागू किया जाना था, <clears throat> जो कि 2017, 16-17 से स्टार्ट था। तो इसको 2023, 22-23 में लागू होना था, लेकिन कोरोना की वजह से कुछ विलंब हो गया। तो इसमें सभी की सलाह मशवरा से, सभी की इसमें सहमति से, सभी गांव वालों से, ग्राम पंचायतों से, सभी स्तरों पर इसमें अच्छे अच्छे लोगों से, अच्छे अच्छे विद्वानों से इसमें इसको लेकर के, इसकी सलाह मशवरा लेकर के, इसकी नीतियाँ और कमेटी बना करके नीतियाँ बनाई गई। तो इसमें बहुत सोच समझ के जो बनाई गई जो ये नीति है न्यू एजुकेशन पॉलिसी, तो इसमें ये कस्तूरी रंगन जो कि इसरो के पूर्व वैज्ञानिक थे, इन्हीं की अध्यक्षता में रिपोर्ट तैयार की गई। तो अब तक की ये सबसे बड़ी कमेटी द्वारा तैयार की गई एनईपी है, यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी है। तो इसको एमएचआरडी यानी कि ministry of human resource department है, जो कि इसका नाम अब बदल करके शिक्षा विभाग यानी कि शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया गया। तो इसी के द्वारा ये तैयार होगी। इसमें यानी कि एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी में टेन प्लस टू को बदल करके five plus three plus three plus four कर दिया गया। इसमें अंडर ग्रेजुएशन यानी कि टेन प्लस टू और ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन और पीएचडी का सिस्टम वो चेंज करके बनाया गया है। इसमें स्ट्रीम को भी बदला गया है, जिसमें मल्टीपल एंट्री और एग्ज़िट को शामिल किया गया है। ये पहले टेन प्लस टू का मतलब बारह साल होता था, लेकिन अब गवर्नमेंट ने, भारत सरकार ने इसको five plus three plus three plus four यानी कि पंद्रह साल के रूप में इसको बढ़ा दिया है। लेकिन पहले पढ़ाई छः साल में स्टार्ट होती थी, अब पढ़ाई तीन साल में ही स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी मैं इसको वर्गीकृत कर दूंगा। तो पहले जो है टेन प्लस टू का मतलब बारह साल होता था, इस पर इसमें राज्य सरकार हाई स्कूल इंटर तक आपके ऊपर नज़र रखती थी, आपको पढ़ाई करती थी, उसके बाद यूनिवर्सिटी भेजती थी।
तो इसमें फर्स्ट टू ट्वेल्व पर जो आपको जो राज्य सरकार आप पर नज़र रखती थी, फिर उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी के हवाले कर देती थी, तो इसमें भी कुछ बदलाव करे गए हैं। पहले छः वर्ष में फर्स्ट होता था, फिर बारह वर्षों तक निगरानी होती थी, लेकिन अब सरकार द्वारा पंद्रह वर्षों तक आप पर नज़र रखी जाएगी और उसमें नीतियों में चेंज करके आपकी पढ़ाई के करके सरकार आप पर नज़र रखेगी। अब जो नई एजुकेशन पॉलिसी 2020 है, इसमें पढ़ाई की शुरुआत तीन वर्ष से हो जाएगी। कस्तूरी रंगन जी ने अब ये किया है कि आखिर बच्चा स्कूल से क्यों भागता है, उसकी एलर्जी क्यों है, उसको उसको क्या नहीं अच्छा लगता है स्कूल में। तो ये ये सारी चीज़ें इस पर डिपेंड करती थी कि उसको जो घर में, जो उसके आसपास के मोहल्ले के दोस्तों से जो खेलने को मिलता था, जो उसको घूमना फिरना और इस तरीके की चीज़ें उसको पसंद आती थी, मिलना जुलना, तो वो विद्यालय में, स्कूल में नहीं मिलता था, तो इससे वो स्कूल से भागता था। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले पाँच साल का उसमें फाउंडेशन बनाया, तो इसको भी हम बताएंगे। तो जैसे कि बच्चों को कोई रोक टोक नहीं चाहिए, तो अब कोई रोक टोक नहीं होगी और स्कूल में उसकी यहाँ तक कि यूनिफॉर्म तक नहीं होगी। तो शुरुआत के जो तीन वर्ष हैं उसमें अब पढ़ना नहीं होगा, जो घर पर खेलते थे कूदते थे वह अब तीन साल तक स्कूल में ही करेंगे। और दूसरी बात है, विद्यालय में अब सारे खेल इंस्ट्रूमेंट भी मिलेंगे जो कि अब जो कि घर के आसपास मिलते थे। तो इस तरीके से जो चेंजेस किए गए हैं, जो बदलाव किए गए हैं, वो बच्चों को ध्यान में रख कर के किए गए हैं और उसका पूरा फ्रेमवर्क तैयार किया गया है। तो इस प्रकार से जो जो फर्स्ट स्टेज है, यानी कि फाइव ईयर की स्टेज है, उसको किस प्रकार से वर्गीकृत किया गया है ये हम आपको बताएंगे। तो जो पाँच साल की जो कार्यक्रम है वो तीन साल में, जो तीसरा साल होता है बच्चे का, यानी कि तीन साल की उम्र में ही स्टार्ट हो जाएगा। तो तीन साल की उम्र में पाँच साल का कार्यक्रम किस प्रकार से हुआ, इसको दो भागों में बांट दिया गया है। एक पहला तीन साल और दूसरा फिर फिर जो नेक्स्ट टाइम है वो टू इयर्स का है। यानी कि जो आप पहले L K G, U K G, nursery, K G पढ़ते थे वो तीन साल में कवर हो जाएगा। तो तो पाँच वर्षीय प्रोग्राम ये दिखाता है कि स्कूल में ही रह कर के हमें खेलना है, कूदना है, बच्चों के साथ मज़ा करना है और उसके लिए टीचरों को स्पेशल ट्रेनिंग दे करके भेजा जाएगा जो कि बच्चों को सहयोग करेंगे। तो इसमें कोई भी आप ड्रेस पहन के जा सकते हैं विद्यालय में। तो इसको हम फाउंडेशन का नाम दिया गया है, foundation five years plan. Foundation five year plan में कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, इसमें कोई भी परीक्षा का प्रावधान नहीं है। ये प्ले स्कूल होगा, प्ले ग्रुप होगा, इसमें सिर्फ खेल ही खेलना है विद्यालय में रह करके। फिर दूसरा जो चरण है दो साल का, इसी में पहले तीन साल फिर दो साल, यानी कि टोटल पाँच साल का। तो तो जो दूसरा साल है <clears throat> यानी कि मतलब तीन साल पार करने के बाद, यानी कि चौथा साल, चौथा पाँचवा साल, उसमें चौथे साल में फ़र्स्ट क्लास पढ़ना होगा। तो फ़र्स्ट क्लास मतलब <clears throat> फ़र्स्ट क्लास मतलब कि उसको उसको मालूम होगा कि ये फ़र्स्ट क्लास है। फिर उसके बाद सेकंड क्लास आना है, सेकंड क्लास भी पार हो जाएगा क्योंकि इसमें कोई एग्ज़ाम नहीं होना है, सिर्फ आपको बेसिक चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। फिर उसके बाद जो सेकंड स्टेज आएगी उसको हम प्रिपरेटरी कहेंगे। प्रिपरेटरी जो है वो तीन साल का होगा। तीन साल में तीस, जो तीन साल का जो प्रोग्राम है, जो सेकंड स्टेज है थ्री ईयर प्लान, तो इसमें बच्चा जो है वो क्लास थर्ड से फिफ्थ पार करेगा। थर्ड से फिफ्थ पार करेगा तो इसको हम जो छठे साल में वो थर्ड में जाएगा, सातवें साल में वो फोर्थ में जाएगा और आठवें वर्ष में वो फिफ्थ में जाएगा। तो इस तरीके से त्रिवर्षीय प्रिपरेटरी स्टेज होगी। इसमें इसमें जो है बच्चे अपनी क्षेत्रीय भाषा में कुछ सीख सकता है, लेकिन इसमें अभी कमेटी में थोड़ा सा मतभेद चल रहा है। इसको क्षेत्रीय भाषा में ही होगा और इसमें साथ में इंग्लिश भी होगी और इसमें परीक्षा का प्रावधान रखा गया है, यानी इसमें एग्ज़ाम देना होगा। बच्चे को ये मालूम होना चाहिए एग्ज़ाम होता क्या है, तो एग्ज़ाम के बारे में भी उसको ज्ञात होगा। और इसमें एक्टिविटीज़ पे ध्यान दिया जाएगा, एक्टिविटी स्टडी होगी, लैंग्वेज भी सिखाई जाएगी जो कि मदर होगी, जो उसकी जैसे वो पंजाब में रहता है तो पंजाबी भाषा सीखनी होगी और साथ में इंग्लिश भी होगी। इसी के साथ साथ वो अपनी कोई भी लैंग्वेज सीख सकता है, नेचुरल लैंग्वेज सीख सकता है। फिर थर्ड स्टेज यानी कि जिसको हम मिडिल कहेंगे, मिडिल जो स्टेज है वो भी तीन साल की है, ती, तीन साल का प्रोग्राम है। तो इसमें जो बच्चा आएगा तो वो पाँचवें वर्ष में आएगा, पाँचवें वर्ष में वो छठा पार करेगा, छठवें वर्ष में वो सातवां पार करेगा और सातवें वर्ष में वो एट्थ क्लास पास करेगा। यानी कि class six to eighth, six to eighth में वो इसमें मैथ, साइंस, सोशल साइंस के अलावा इंडिया की कोई भी एक लैंग्वेज पढ़ पाएगा, जैसे संस्कृत, मैथिली, उर्दू या अन्य कोई लैंग्वेज, मराठी, कोई भी एक भाषा पढ़नी पड़ेगी। इसमें कंप्यूटर कोडिंग, कोई भी कंप्यूटर से संबंधित कोडिंग, जावा या पाइथन या इस तरीके से कोई भी चीज़ें सिखाई जाएगी। इसके अलावा इसमें वोकेशनल ट्रेनिंग का भी प्रावधान रखा गया है। यही सबसे अच्छी चीज़ है जो मुझे बहुत पसंद आई। इसमें वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम में इसमें जिससे बच्चे को सिलाई कढ़ाई पसंद है तो सिलाई कढ़ाई, मालीगिरी पसंद है, पेड़ पौधों से प्यार है तो मालीगिरी, या अगर उसको आ, मेज़ बनाने का, कुर्सी बनाने का या इस प्रकार से कोई भी चीज़ें लकड़ी से बनाने का शौक़ है तो वो कारपेंटर की चीज़ सीखे, सीख सकता है। या उसे बाल वाल काटने का शौक़ है तो बार्बरगिरी, या मछली पालन का शौक़ है तो मछली पालन का ट्रेनिंग, या इस प्रकार से कोई भी वोकेशनल ट्रेनिंग यानी टेक्निकल ट्रेनिंग उसको दे दी जाएगी, जिससे कि वो जो उसके हुनर हुनर बन जाएगा। तो ये तीन साल का जो है, इसको क्या कहेंगे, मिडिल स्टेज कहेंगे, यानी क्लास सिक्स टू एट। तो ये भी इसके लिए बहुत मज़ेदार रहेगा, इसमें भी परीक्षा होगी, तो जिससे कि उसको पता चले कि किस तरीके से आगे बढ़ना है। तो सबसे पहला फाउंडेशन, दूसरा प्रिपरेटरी स्टेज और तीसरा मिडिल स्टेज। अब जो नेक्स्ट स्टेज है वो फोर ईयर प्लान होगा। फोर ईयर प्लान में इसमें एक फॉरेन लैंग्वेज सीखनी होगी। फॉरेन लैंग्वेज, कोई भी एक फॉरेन लैंग्वेज चलेगी। तो इसमें अब इसमें जो जो पहले मिडिल स्टेट में जो साल में एक एग्ज़ाम होता था, अब इसमें जो एग्ज़ाम होगा वो सेमेस्टर वाइज होगा, यानी ये क्लास नाइन टू ट्वेल्व कहलाएगा। ये क्लास नाइन टू ट्वेल्व चलेगा और इसमें <clears throat> बच्चे को आ, कोई स्ट्रीम चुनने का नहीं है, कोई स्ट्रीम नहीं लेनी है। इसमें जो उनको सब्जेक्ट के में इंटरेस्ट हो वो सब्जेक्ट ले सकता है। और इसमें मिडिल सब्जेक्ट रहेंगे और इसमें क्रिटिकल थिंकिंग पे ज़्यादा जोर दिया गया है। क्रिटिकल थिंकिंग <clears throat> मतलब ये है कि किस तरीके से वो अपने उस सोच रखता है, उस हिसाब से उसको आगे उस पर लिखना है, पढ़ना है, समझना है। तो इसमें साल के अंत में एग्ज़ाम नहीं होगा, सेमेस्टर वाइज होगा। इसमें छः छः महीने पर सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम होगा। इसमें थोड़ा प्रेशर बनाया जाएगा बच्चे पर, जिससे कि उसको प्रेशर में रहने की आदत हो, और इसमें उसको स्ट्रीम नहीं चुनना होगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ है कि उसमें उसकी जगह पर मल्टीपल सब्जेक्ट लेने होंगे जिसमें उसको इंटरेस्ट होगा, वो लेने में स्वतंत्र होगा। जैसे मैथ के साथ अगर उसको हिस्ट्री पढ़नी है तो ले सकता है, अकाउंट्स पढ़नी है तो ले सकता है, बायोलॉजी पढ़नी है तो ले सकता है, कोई भी सब्जेक्ट्स छांट सकता है अपनी मर्ज़ी से। तो लेकिन जैसे पहले होता था आर्ट्स वाले, है ना, आर्ट्स वाले साइंस नहीं ले सकते, साइंस वाले कॉमर्स नहीं ले सकते, ऐसा इसमें नहीं होगा। इसमें कोई भी आर्ट्स का सब्जेक्ट ले सकते हैं, मैथ का सब्जेक्ट ले सकते हैं या फिर कॉमर्स का सब्जेक्ट ले सकते हैं। अपनी पसंद से कोई भी विषय का चुनाव कर सकते हैं। तो इसको लेकर नाइन टू ट्वेल्व तक पढ़ सकेंगे, कोई भी वर्ग प्रथा नहीं होगी, जो इच्छा होगी वो ले सकेंगे। लड़कों में इसमें रटंती विद्या होती है, वो विद्या इसमें काम नहीं आएगी। इसमें जो क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स होती हैं उनको डेवलप किया जाएगा। तो एन सी ई आर टी एक ऐसा पैटर्न, एक ऐसा क्यूरिकुलम पाठ्यक्रम तैयार कर रही है जिसमें थिंक बिल्ड हो सके। तो इसमें इसमें एक फॉरेन लैंग्वेज का भी प्रावधान रखा गया है जो कि विदेशी भाषा में पढ़ सकेंगे।
लेकिन इसमें कमेटी द्वारा चाइनीज़ को हटा दिया गया है। चाइनीज़ भाषा क्योंकि चाइना से हमारे संबंध ख़राब चल रहा है, लेकिन आगे चल करके हो सकता है कि ये उसमें संबंध हम लोगों के ठीक हो जाए और वो डाल दी जाए। तो पुराना सिस्टम टेन प्लस टू उम्र छः से स्टार्ट होता था, किंतु अब तीन वर्ष से ही स्टार्ट होगा। इसीलिए दोनों क्लास ट्वेल्व पर समाप्त होते थे, अब भी होगा, लेकिन नई जो N E P new education policy twenty twenty है, वो तीन वर्ष पहले से ही स्टार्ट पढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये फोर्थ स्टेट जो है इस प्रकार से हमारा काम करेगी, तो इसी को हम सेकेंडरी स्टेज कहेंगे। तो इस प्रकार से हमने पहला आपको क्या बताया, फाउंडेशन स्टेट पाँच ईयर का, फिर तीन साल का प्रिपरेटरी स्टेज, फिर तीन साल का मिडिल स्टेज, फिर चार साल का सेकेंडरी स्टेज, और अब आ रहा है आपका ग्रेजुएशन। जब ये बच्चा क्रॉस हो जाता था, इससे पहले भी यही होता था लेकिन अब भी यही होता है, लेकिन थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ है। पहले बारह साल का होता था, पंद्रह साल का होता है, लेकिन तीन साल पहले ही पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी। फिर अब ग्रेजुएशन में क्या सिस्टम है, तो ग्रेजुएशन को जैसे स्नातक बोलते हैं, जैसे पहले बीए कहलाता था, बीएससी कहलाता था, बीकॉम कहलाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब इसमें ग्रेजुएशन ही कहलाएगा। अब इसको ग्रेजुएशन स्कीम का ही, स्ट्रीम का ही नाम दिया जाएगा। इसमें कोई स्ट्रीम नहीं होगी और इसमें किसी भी सब्जेक्ट का चुनाव कर सकते हैं। तो इसमें चार साल का होगा, पहले तीन साल का होता था, अब चार साल का होगा। पहले साल को हम ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट कहेंगे, दूसरे साल को हम ग्रेजुएशन डिप्लोमा कहेंगे और तीसरे साल को हम ग्रेजुएशन डिग्री कहेंगे और चौथे साल को हम रिसर्च कहेंगे। तो इसमें अगर आप मान लीजिए पहले साल किया, आपकी पढ़ाई किसी कारणवश या पैसे की कमी के कारण कोई छूट जाती है दूसरे साल तीसरे साल, तो आप उसको आगे चल करके उसी से ही आगे आप पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसको री एंट्री कहेंगे। हालाँकि पहले ऐसा नहीं था सिस्टम। पहले क्या था कि अगर आपके बीच में पढ़ाई छूट गई तो आपको फिर से first first year, second year, third year करना पड़ता था। तो अब, अब ऐसा नहीं होगा। अगर आपने दो साल की पढ़ाई कर ली है, अगर आप तो आप तीसरे साल में दो साल बाद, चार साल बाद, पाँच साल बाद या जब भी आपके पास समय हुआ या पैसे हुए तो आप उसको कर सकते हैं। तो फर्स्ट ईयर को हम ग्रेजु ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट कोर्स कहेंगे, दूसरे साल को हम ग्रेजुएशन डिप्लोमा कहेंगे और तीसरे साल को ग्रेजुएशन डिग्री कहेंगे, जो कि जॉब और कंपटीशन के लिए अनिवार्य होगी। चौथे साल को हम रिसर्च कहेंगे। तो ग्रेजुएशन में पढ़ाई छूटने के उपरांत अब आप कहीं पे भी री एंट्री कर सकते हैं। तो इसमें कोई जो है वो चीज़ नहीं होगी पहले ऐसी, और ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत ही सराहनीय है, बहुत ही कारगर होगी और बहुत बच्चों के लिए बहुत ही लाभकारी होगी। तो इस तरीके से जो अब आता है पीजी। पीजी मतलब जैसे एमए, एमएससी, एमकॉम, तो ये पहले होता था आपका एक साल का, अब दो साल का हुआ करेगा। तो जो जो बच्चे first year, second year, third year तक के होंगे उनको तो एक साल का करना होगा पीजी कोर्स, और जो बच्चे मान तीन साल के ऊपर तक अगर है, तीन साल तक कर लिया है, यानी कि डिग्री, ग्रेजुएशन डिग्री कर लिया है, तब तो उनको एक साल दो, एक ही साल का करना है। लेकिन मान लो कोई एक ही साल का किया है तो उसको दो साल का करना होगा। तो यानी कि दो साल का किया है तो भी उसको दो साल का करना है, यानी चार साल का रिसर्च तक कर लिया है तब उसको एक साल करना होगा। तो इस तरीके से उन्होंने डिज़ाइन किया है कि जो चार साल रिसर्च तक पढ़ा है ग्रेजुएशन में उसको एक साल करना है, बाकी एक दो तीन यानी कि सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और डिग्री कोर्स किया है तो उसको दो साल का करना ही होगा। यानी कि पहले भी पाँच साल का था पीजी और अब भी पाँच साल का ही होगा। तो इस प्रकार से पीजी में जो लोग फर्स्ट ईयर किए हैं तो उनको दो साल का करना है, दो, दो सेकेंड ईयर है तो भी उसको दो साल करना है, थर्ड ईयर है तो भी दो साल करना है, और चार साल का अगर रिसर्च है तो उसको एक ही साल का करना है पीजी। तो इस तरीके से आपकी मास्टर डिग्री भी हो जाएगी। फिर आता है पीएचडी। पीएचडी के लिए जो है वो क्यूरिकुलम तैयार हो रहा है और इसमें अभी नियम कानून बन रहे हैं। तो पीएचडी चार साल का होगा, उसके लिए चार साल का ही प्रावधान किया गया है और एमफिल को ख़त्म कर दिया गया है। एमफिल का प्रोग्राम अब नहीं होगा, इसको अब उस हटा दिया गया है। फिर इसकी एनईपी की कुछ विशेषताएँ हैं, वो भी हम आपको डिस्कस करेंगे, यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी की जो कुछ खास बातें हैं उनको भी हम बताना चाहेंगे। जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है इसकी पॉजिटिव थिंग ये है कि जीडीपी की सिक्स परसेंट शिक्षा पर देगा, यानी कि जो पहले तीन परसेंट चलता था, चार परसेंट चलता था, लेकिन अब जो है वो छः परसेंट जो भी ग्रोथ होगी उसका सिक्स परसेंट शिक्षा पर बजट आएगा। स्कूल की जो मनमानियाँ होती थी, सेकंड पॉइंट, स्कूल की जो मनमानी यानी कि जो आ, उन अपनी मनमर्जी से पैसा लेते थे, फीस लेते थे, अब वो उस पर रोक लग जाएगी। जैसे कि किसी प्रोडक्ट पे एमआरपी तय हो जाती है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, उसी तरीके से स्कूल फीस पे भी तय हो जाएगी, जो कि इस पे भी जो नीतियाँ बन रही हैं। तो स्कूल फीस फिक्स होगी, चाहे इतना बड़ा स्कूल हो उसको मानक के हिसाब से उसका स्कूल फिक्स कर दी जाएगी, इसके ऊपर वो फीस नहीं ले सकेंगे बच्चों से, उसका शोषण नहीं कर सकेंगे। तीसरा point, vocational technical practical knowledge पे ज़्यादा जोर दिया गया है कि जैसे कोई बच्चा प्रोजेक्ट वर्क बनाता है, कोई भी चीज़ अच्छी चीज़ बनाता है, कोई भी प्रोजेक्ट बनाता है, तो उस पर उसका जहाँ पे उसकी इंटरेस्ट होगा, जो भी उसका टेक्निकल इम्प्रूव उसकी नॉलेज होगी, इंटरेस्ट होगा, उसी पे ही उसको और उसको बढ़ाया जाएगा। तो वोकेशनल टेक्निकल जो प्रैक्टिकल नॉलेज ट्रेनिंग है उस पर ज़्यादा बल दिया गया है। तो इस तरीके से तीन जो इसकी विशेषताएँ बहुत ज़बरदस्त हैं। चौथा पॉइंट है रिज़ल्ट, ये मुझे बहुत पसंद आया। उसकी जो मार्किंग स्कीम होगी, क्रेडिट स्कोर्स होंगे, उनको हम सेल्फ असेसमेंट के द्वारा, फ्रेंड कंसेंट के द्वारा या टीचर कंसेंट के द्वारा तय किया जाएगा। फिर उसके बाद है फॉरेन यूनिवर्सिटी का भी हमारे कंट्री में आना होगा, यानी फॉरेन कंट्रीज़ को इनवाइट किया गया है फिफ्टी कंट्रीज़ को की जो जो टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको इंडिया में इनवाइट किया गया है और उनको अच्छी अच्छी सहूलतें दे करके उनको यहाँ पे कहा गया है कि आपने हमारे यहाँ करके अच्छी नॉलेज दें, अच्छी डिग्रियाँ दें, अच्छी अच्छी चीज़ें हमारे बच्चों को सिखाएँ। तो ये फॉरेन यूनिवर्सिटी का कॉन्सेप्ट पहले भी आया था, लेकिन आ, कुछ पॉलिटिकल इश्यूज़ के कारण ये नहीं हो पाया था, लेकिन अब जो है अच्छे से स्कीम बना करके इसको लाया जा रहा है। तो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है। फिर आता है छठा पॉइंट है डिपार्टमेंट। डिपार्टमेंट को भी चार भागों में विभाजित कर दिया गया है। पहला सिलेबस का, जो सिलेबस तैयार करेगी, दूसरा सैलरी स्कॉलरशिप वगैरह उनको तैयार करेगी, तीसरा एग्ज़ाम रिजल्ट्स उनको तैयार करेगी, और चौथा है टीचर्स को, टीचर की ट्रेनिंग का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, उनको भी ये आ, काम करेगी। तो डिपार्टमेंट को भी चार भागों में विभाजित कर दिया गया है। इस प्रकार से जो इसमें जो छः विशेषताएँ हैं वो ये हैं कि इनको अच्छे से ग्रो कर दिया गया है। कुछ इसमें खामियां भी हैं तो उनको भी ये लोग दूर कर लेंगे क्योंकि इस पर काम चल रहा है। अभी ये लागू किया नहीं गया है, 2023 में लागू किया जाएगा क्योंकि 2020 में लागू होना था लेकिन कोविड के कारण इसमें विलंब हो गया है। तो इसमें धीरे धीरे प्रोग्रेस हो रही है, अच्छी अच्छी चीज़ें, सलाह मशवरा और अच्छे अच्छे <clears throat> कॉन्सेंट जो भी आ रहे हैं सबसे लिया जा रहा है और इसमें नई नई चीज़ें बढ़ रही हैं और इसको बच्चों के लिए बहुत ही लाभप्रद बनाया जा रहा है, जिससे कि बच्चे बोर ना हो, इंटरेस्ट लेकर के पढ़ाई करें और आगे बढ़ें। तो आज का वीडियो हमारा कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, जिससे कि आगे आने वाले जो भी हम वीडियो दें उनका नोटिफिकेशन आपको निरंतर मिलता रहे। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।